Hey guys, my name is Anuradha. Welcome to our channel GK Guidance and Knowledge. आज का हमारा टॉपिक है जेंडर इक्वालिटी को लेकर। आज की कोटेशन है the more you practice the better you get. जितना ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे उतना बेहतर आपको मिलेगा। आज के वन लाइन में क्वेश्चन है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल फाइव क्या है? कौन सी गाइडेंस जारी की गई है जजेस के लिए अप्लाइंग करने के लिए जो पर्सपेक्टिव है साउथ ईस्ट एशिया में उन उन स्टीरियोटाइप्स को हटाने के लिए? कितना परसेंट रिजर्वेशन का बिल वुमेन के लिए पेंडिंग है पार्लियामेंट में? एनसीआरबी के अकॉर्डिंग एक दिन में कितने रेप कमिट होते हैं? इंडिया की रैंक ग्लोबल जेंडर इंडेक्स 2020 में क्या है और इंडिया की रैंक जेंडर इक्वालिटी इंडेक्स 2020 में क्या है? आर्टिकल कौन सा है जो हमें प्रोवाइड करवाते हैं राइट टू इक्वालिटी? आज का हमारा क्वेश्चन है साइलेंस को ब्रेक करना होगा, जो बायसनेस होती है वुमेन के अगेंस्ट, सबको सामने आना होगा। रिस्पॉन्सिबिलिटी है सबसे ज़्यादा institutions और leader's की जो इम्पोर्टेंट position को होल्ड किए हुए हैं। हमारा इंट्रोडक्शन क्या होगा? पैट्रियार्कल सोसाइटी, पैट्रियार्कल माइंडसेट की वजह से हमारी सोसाइटी में वुमेन को सेकेंडरी सिटीजन की तरह देखा जाता है। मैन होल्ड करते हैं प्राइमरी पावर्स को और प्रीडोमिनेट करते हैं पॉलिटिकल लीडरशिप को, मॉरल अथॉरिटी को, सोशल प्रिविलेज को और प्रॉपर्टी को ऊपर कंट्रोल करते हैं। वुमेन हमेशा मैन के ऑर्डर को फॉलो करती है और फिनोमेना चेंज हो रहा है, लेकिन पैट्रियार्की अभी भी एग्जिस्ट करती है। इश्यूज क्या हैं? बायस अगेंस्ट वुमेन, वुमेन के अगेंस्ट बायस होते हैं। हम देख सकते हैं कि घर में बॉय की ज़्यादा इंपॉर्टेंस होती है और गर्ल की कम। पैट्रियार्की institutions में क्या है, हमने देखा है कि बहुत सारे केसेस में हमारे सामने एग्जांपल्स आए हैं कि कोर्ट की भी, कोर्ट के अंदर भी जजेस की बायसनेस देखी गई है। उनके पैट्रियार्कल माइंडसेट को हम देख सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट थी। रिसेंटली महाराष्ट्र का एक केस हुआ था, उसमें एक आ, सरकारी अधिकारी के ऊपर केस था। उसने सेक्सुअली सेक्सुअल ऑफेंस किया था एक लड़की के खिलाफ जब वो माइनर थी। तो अब उन्होंने बोला, चीफ जस्टिस शरद अरविंद बोबडे ने बोला कि उसके साथ क्या आप मैरिज करोगे। दूसरा केस है, गैंग रेप हुआ था 1992 में। वहाँ जजेस ने बोला कि अपर कास्ट का आदमी लोअर कास्ट की औरत के साथ ये नहीं कर सकता, और साथ ही 60 और 70 के एज वाला व्यक्ति भी रेप कमिट नहीं कर सकता। कुछ केसेस में कंपनसेशन के लिए भी बोला जाता है। एक मध्य प्रदेश का केस है, वहाँ एक व्यक्ति को बेल लेने के लिए उस लड़की के साथ भाई बहन का रिश्ता बनाना होगा, राखी बंधवानी होगी। देख सकते हैं कैसे कैसे माइंडसेट हैं। अब leader's के माइंडसेट को देखिए। वो कहते हैं कि उन्होंने अपनी पसंद के कपड़े क्यों पहने, लड़की रात को अकेली क्यों थी, उसने ड्रिंक क्यों की। और भी बहुत सारे केसेस आए हैं जहाँ पर leader's का माइंडसेट देखने को मिला है। डिस्क्रिमिनेशन क्या क्या होता है? होम में, स्कूल में, वर्क प्लेस में, पॉवर्टी के ऊपर भी मैन, पॉवर्टी में भी वुमेन मैन के ऊपर डिपेंड करती है। सैलरी कम दी जाती है मैन के कंपेयर में। वायलेंस भी होता है, डोमेस्टिक वायलेंस जैसे। फैमिली सपोर्ट नहीं करती अगर उसके साथ कुछ गलत हुआ है तो। टैबूज़ हैं, स्टीरियोटाइप्स हैं। क्राइम्स अगेंस्ट वुमेन, क्राइम्स बहुत ज़्यादा हैं, जैसे कि डाउरी है, चाइल्ड मैरिज है, फोर्स प्रोस्टिट्यूशन है यंग गर्ल्स का, एसिड अटैक किए जाते हैं, रेप किया जाता है, मैरिटल रेप भी किया जाता है, फीमेल इन्फेंटिसाइड है, होनर किलिंग है, किडनैपिंग है, सेक्सुअल हैरेसमेंट है, ट्रैफिकिंग है, डोमेस्टिक वायलेंस है, डाउरी है, डेथ है, दहेज के लिए जो मार दिया जाता है डाउरी डेथ बोलते हैं उसे। Mental harassment, molestation, always said women, ये कहा जाता है कि वुमेन को चुप रहने के लिए। सोशल नॉर्म्स हैं और हर बात के लिए वुमेन को ब्लेम किया जाता है। पहले स्टेप्स लिए गए हैं उनके बारे में हम जानेंगे। कॉन्स्टिट्यूशन ने हमें राइट टू वोट और इक्वालिटी दोनों ही प्रोवाइड किए हैं। इंडिया पहला ऐसा देश है जिसने सभी को, चाहे वो वुमेन हो चाहे मैन हो, सबको एक साथ राइट टू वोट दिया है कॉन्स्टिट्यूशन के बनते ही। एस डी जी फाइव है जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है, वो जेंडर इक्वालिटी को सपोर्ट करता है और इंडिया भी इसमें कमिटेड है। गवर्नमेंट ने एक बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ की स्कीम भी चलाई है। सबरीमाला टेंपल जिसके अंदर वुमेंस को आफ्टर टेन और बिफोर फिफ्टीन एंट्री के लिए मना किया हुआ था, उसको अलाउ किया। एससी की जजमेंट आई थी defence ministry versus Punia, Babita Punia case. इसमें शॉर्ट टाइम होता था वुमेंस के लिए, जिसे अब फुल टाइम कर दिया गया है। और उनको खानविलकर बैद बेंच ने imposition of marriage and compromise करने के लिए दोबारा से सोचने के लिए कहा है कि इसे नहीं करना चाहिए। बैंकॉक जर्नल गाइडेंस के अंदर जजेस को अप्लाई करने के लिए बोला है जेंडर पर्सपेक्टिव को इन साउथ ईस्ट एशिया में, ताकि स्टीरियोटाइप्स को अवॉइड किया जा सके। और रिसेंट केस है, जजमेंट आई थी जिसमें एससी की सुप्रीम कोर्ट की Priya Ramani versus M J Akbar का केस था। उसमें यहाँ पर क्या हुआ था कि एम जे अकबर ने प्रिया रमानी के ऊपर जो मीटू कैंपेन में बोला गया था कि प्रिया रमानी ने कहा था मेरे साथ इन्होंने गलत हरकत करने की कोशिश की थी, वहाँ पे डिफेमेशन का केस लगा दिया था एम जे अकबर ने। तो वहाँ सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि वुमेन की डिग्निटी आपकी प्रेस्टीज से ज़्यादा इम्पोर्टेंट होती है।
स्टेप्स लेने की ज़रूरत है। अवेयरनेस फैलाने की ज़रूरत है वुमेन के अंदर, उनके राइट्स को और उनकी आवाज़ को उठाने की ज़रूरत है वायलेंस और डिस्क्रिमिनेशन के खिलाफ। institution जैसे कि सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट्स हैं, उन्हें वुमेन के ऊपर फोकस करना चाहिए और पैट्रियार्कल थॉट को चेंज करने की ज़रूरत है और मीडिएटर की तरह काम करना बंद करना चाहिए। leader's को अपना माइंडसेट चेंज करने की ज़रूरत है और इक्वल इंपॉर्टेंस देनी चाहिए। एनजीओ भी इसमें हेल्प कर सकते हैं, जैसे कि सेवा है, यूएन वुमेन्स हैं। थर्टी थ्री परसेंट रिजर्वेशन का बिल अभी तक पेंडिंग है पार्लियामेंट के अंदर, उसे भी पास कराने की ज़रूरत है। बहुत सारे लोग हैं जो सेलिब्रिटीज़ को फॉलो करते हैं, तो मूवीज़ भी इसमें रोल प्ले कर सकते हैं, जैसे कि पिंक है, थप्पड़ है, आर्टिकल फिफ्टीन है, मणिकर्णिका है। इन्हें इक्वलिटी, इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ प्रोवाइड करवाने की ज़रूरत है। एनसीआरबी के अकॉर्डिंग एक दिन में 88 रेप कमिट होते हैं। सो, हमें इन्वेस्टिगेशन और पनिशमेंट की प्रोसेस को फास्ट करना होगा, इससे डिटरेंस क्रिएट होगा। डिटरेंस मतलब उनके मन में डर पैदा होगा अपराध करने वालों के मन में। ग्रास रूट लेवल पे काम करना होगा, हमें चाइल्डहुड से स्टार्ट करना होगा और इक्वल काम और इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ देनी होंगी बॉयज़ और गर्ल्स को, और उन्हें मैनर्स सिखाना होगा और साथ में गर्ल एंड बॉय इक्वल हैं ये बात भी समझानी होगी। हम कंक्लूजन क्या दे सकते हैं? हम डेमोक्रेसी में रहते हैं, हमें राइट टू इक्वालिटी मिला हुआ है, बट ये रियलिटी से काफ़ी दूर है, बिकॉज़ आज भी वुमेन के खिलाफ डिस्क्रिमिनेशन होता है और उन्हें सप्रेस किया जाता है। हमारी फिफ्टी परसेंट पॉपुलेशन फीमेल है, उन्हें इक्वल अपॉर्चुनिटी और इम्पोर्टेंस देनी होगी। चेंज द माइंडसेट, माइंडसेट को भी चेंज करने की ज़रूरत है leader's और institution में, उन्हें साइलेंस को ब्रेक करने की ज़रूरत है। इसकी हेल्प से हम क्या कर सकते हैं, S D G five gender equality को भी अचीव कर सकते हैं और हमारी रैंक को बढ़ा सकते हैं। इंडेक्स और ग्लोबल जेंडर इंडेक्स 108 और 102 ये हमारी रैंक है उसमें। वन लाइन क्वेश्चन के आंसर हैं। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल फाइव में जेंडर इक्वालिटी दी गई है। बैंकॉक जनरल गाइडेंस लॉन्च की गई थी, जारी की गई थी, ताकि जजेस अप्लाई करें gender perspective South East Asia में, ताकि स्टीरियोटाइप्स को अवॉइड किया जा सके। Thirty three percent reservation women को जो बिल पेंडिंग है वो मिलना चाहिए। एनसीआरबी के अकॉर्डिंग 88 रेप कमिट होते हैं एक दिन में। इंडिया की रैंक ग्लोबल जेंडर इंडेक्स 2020 में 112 है और इंडिया की रैंक जेंडर इक्वालिटी इंडेक्स में 108 है। आर्टिकल 14 टू 18 प्रोवाइड कराता है हमें right to equality. This is it for today. Thank you for listening. Don't forget to like, share and subscribe and also provide your suggestions to improve. और आप मुझे ये भी बता सकते हैं कि और क्या-क्या ऐड किया जा सकता है इसके अंदर।